ग्रण अक्षत्र तारे और सितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारी बताते हैं आपकी राशियों का हाल मित्रू सादर जैसी कृष्ण हमारे यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचारधर मिंद्र शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं डेनिक राशीफल या राशीफले 6 सितंबर 2021 सोम बार का दिन है भादरपद महा के कृष्णपक्ष की अमावश्या तिथी है कुछ ग्रहनी अमावस्या तथा पोला पिठोरा अमावस्या इसी दिन रहेगी तथा सोमबती अमावस्या का महा पर्व भी रहेगा हलाकि कुछ पंचांगों में 7 सितंबर को भी अमावस्या मानी गई है लेकिन मध्यान व्यापिनी तथा पित्रकारी के लिए सर्वोत्तम अमावस्या 6 सितंबर 2021 सोम बार के दिन ही रहेगी इसलिए इस इसलिए पूरदिशा की यात्रा करना नुक्सान दाईशा भी थोगा। अगर किसी कारण वस पूरदिशा की यात्रा करना बहुत जादा आवश्यक हो। तो दरपन में अपना चेहरा देख करके यात्रा प्रारंब कर सकते हैं। राहुकाल जो की सुबह साड़े साथ बजे से शुरू होकर के नो बजे तक रहेगा। इस दोरान किसी भी प्रकार का शुभ मांगलिक या नया कारे आपको नहीं करना चाहिए। तो अब हम आपको मेज से लेकर के मीन सभी बारा राशी वालों का देनिक राशी प्रकार का शुभ मांगलिक राशी में। पलपताने जा रहे हैं। हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंतितक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेज रासीगी। पलत फाइदा उठा सकते हैं। दो पहर के पश्चात ग्रहस्तितियां कुछ विपरित होगी। तथा मन में कुछ नकारत्म विचार भी आएंगे जो आपको परिशान करेंगे। इस समय अपने व्यवसाय में सिर्फ वर्तमान गतिविद्यों पर आपको ध्यान देना चाहिए। महनत और लगन से कारी किया गया तो आपको निश्चय ही लाप्रसिद्ध होगा। और उपाय के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाने डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक छे होगा, भागिशाली रंग आपका हरा होगा। अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की। इस समय कुछ धार्मिक, सामाजिक था, अन्य, कारियों के प्रती आपका विशेश योगदान रहेगा। आपको एक नई पहचान प्राप्त होगी। किसी पारिवारिक मुद्दे में भी आपकी विशेश उपस्तिती रहेगी। इस समय परिश्चितियों में सकारात्मक परिवर्तन देखने को मिलेगा। समय का सदुपयोग आपको करना चाहिए। ध्यान रखे कि किसी नजदी की रिस्तिदार की वज़े से धन हानी संभाव होगी। लेन देन करते समय लापरवाही बिलकुल न करे। गर के बुजुर्गों के स्वास्त का विश्यज ध्यान रखे या समय किसी भी यात्रा करने के लिए उचित नहीं है। करिक्षत्र में आई के साधनों में ब्रद्धी होगी। इसके सांथी खर्च भी आपके बढ़ सकते हैं। नजदी की मित्र की सला आपके लिए फाइदयमंद साबित होगी। उपाई के रूप में हनुमान जी के मंदिर में लाल फुल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक आठ होगा। भागिशाली रंग आपका कैसरिया होगा। मकार्म तथा अध्यात में गती विदियों में आपकी रूची बढ़ेगी। इस समय धन के लेंदन संबंदी कोई नुकसान होने की स्थितियां बन रही है। जिसकी वजह से स्वभाव में चिर्चड़ा पन रहेगा। आपकी अधिकार पूर्ण वानी दूसरों को नाराज कर सकती है। अपने स्वभाव को सहज वो नरम बना करके आपको रखना चाहिए। आज कोई भी नया काम शुरू न करे तो ही बेतर है। क्योंकि इस समय कोई भी महत्वपुर्ण इनर्ण गलत होने की वजह से नुकसान हो सकता है। बेहतर होगा कि वर्तमान परिसितियों पर ध्यान दे। नुक्री पिशा वेक्तियों को काम की अधिकता की वजह से और टाइम भी करना पड़ेगा। उपाई के रूप में शंकर भगवान के मंदिर में चावल चडाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा। आपका भागिशाली अंक साथ होगा। भागिशाली रंग आपका बाडामी होगा। अब हम बात करते हैं करकराशी की। आज परिवार के साथ साथ आप कोई ऐसा काम भी करेंगे जैसे आपको आगे चल करके फाइदा होगा खरिदारी होगी समय अच्छे से व्यतित होगा सभी सदस्यों के बीच हास परियास तथा मनुरंजन भरा वातावरन रहेगा परिवार तथा व्यवसाय के बीच बहतर तालमेल बना कर रखेंगे व्यस्तता के बावजूद सभी कार्य सहज तरीके से पूरे हो जाएंगे परंतु अपने विरोधियों की गटी विधियों को नजर अंदाज न करे आप किसी शड्यंत्र या गलत फिमी के शिकार भी हो सकते हैं किसी रिस्तदार या मित्र से कुछ कहा सुनी हो सकती है मन आपका व्यतित हो सकता है उपाय के रूप में भोजन के बाद मीथी वस्तु खाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आसमानी होगा अब हम बात करते हैं सिंग राजी की आपका प्रभाव साली तथा महत्वपूर्ण लोगों के बीच में कुछ समय व्यतित करना आपके आत्मबल्व कारिक्षमता में और अधिक व्रद्धी करेगा आपकी वानी दूसरों के ऊपर एक छाप छोड़ेगी समाजिक शत्र में आपके संपर्क का दाइरा बढ़ेगा कभी-कभी ऐसा प्रतीत होगा कि भाग्या आपका सांत नहीं दे रहा है जिसकी वज़े से आपके आत्मश्वास में कुछ कमी आ सकती है परन्तु मनन करे कि आपको महसूस होगा कि यह सिर्फ आपका वहम है भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका सफेद होगा अब हम बात करते हैं कन्याराशी की आपके उत्तम व्यक्तित तथा प्रभाव साली वानी के प्रभाव से सामाजिक और पारिवारिक शेत्र में आपका रुत्बा बढ़ेगा आपका सम्मान बढ़ेगा आपके कुछ महत्युपूर्ण लोगों से संपर्क घनिष्ट होंगे दोस्तों तथा रिस्तेदारों के साथ मेल मिलाब से खुशी आपको महसूस होगी अपने आपको तरो ताजा आप महसूस करेंगे कुछ व्यक्तिकत कारियों के साथ साथ पारिवारिक सदस्यों के साथ अपना दाईत्व आपको निभाना होगा निवेशंबंदी मामलों में ज़्यादा वैसा न लगाएं क्योंकि इस समय नुकसान के आसार बने हुए हैं उपाई के रूप में गाई को हरी घांस या हरी सबजी खिलाना आपके लिए शुफल दाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं तुला राशी की दिन की शुरुबात बहुत ही सुखद रहेगी आपके सभी सोचे समझे काम शांती पूर्ण तरीके से निपढ जाएंगे तथा आपका विनम्र स्वभाव लोगों में तारीफ का कारण बनेगा अध्यत्मिक क्षित्र के प्रतियाप का रुजान और अधिक बढ़ेगा परन्तु कभी कभी लापरवाही के वज़े से आप बैठे बिठाएं किसी मुसीबत में पढ़ सकते हैं आप पर कोई बदनामी का आरोप भी लग सकता है इसलिए इस समय बहुत ही समझदारी से काम लेने की आउशकता है घर के वरिष्ट व्यक्तियों की सलहा पर आपको अमल करना चाहिए आज अपनी उर्जा सकारत्मक कारियों में लगाएं धनलाब होगा रुका हुआ पैसा भी आपको प्राप्त होगा और उपाय के रूप में गरिब व्यक्ति को चने की डाल का दान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक चार होगा भागिशाली रंग आपका बादामी होगा अब हम बात करते हैं व्रश्चिक रासेगी बच्चों के भविश्य को लेकर कुछ योजनाई बनेगी तथा निवेश संबंदी कारियों में आपकी दिलचस्पी रहेगी दिल की बजाए दिमाग से काम करें हिम्मत और साहस के बल पर असंभाव कारी भी आसानी से संभाव हो जाएंगे भावकता में आकर कोई भी गलत निरनाय न करे किसी नजदी की रिस्तिदार से मामूली बात पर वैचारिक मदभेद हो सकते हैं इसके कारण संबंदों में खटास उत्पन हो सकती है कोई भी बहारी व्यक्ति आपकी भावनाओं का गलत फाइदा उठा सकता है इस समय अत्याधिक सचेत रहने की आपके लिए आउशकता होगी और उपाई के रूप में घर से निकलते समय यदि एक इलाइची आप खाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई सावित होगा आपका भागिशाली अंक दो होगा भागिशाली रंग आपका आस्मानी होगा अब हम बात करते हैं धनुराशी की आर्थी की सिती बहतर रहेगी रुका हुआ या उधार दिया पैसा वापस मिलने से राहत मिलेगी तथा अपनी व्यभार कुशलता द्वारा किसी भी प्रकार का काम निकालने में आप सक्षम रहेंगे किसी नज़्दी की व्यक्ती के घर जाने का आमंतरन आपको प्राप्त होगा पैसा आने के साथ साथ कुछ खर्चे भी तयार होगे कभी कभी मन में निराशावा नाकरात्मक विचार उत्पन हो सकते हैं ऐसे विचारों से आपको दूरी बना करके रखना चाहिए उपाई के रूप में लाल कुंकुम का तिलक लगाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका औरेंज होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की आप अपनी योजना किसी भी प्रकार से जो है किसी के सामने प्रगट न करे गुप्त उसको रखना चाहिए योजना को क्रियानवित करने से पहले एक बार पुना उस पर सोच विचार अवश्य कर ले तथा आपको कहीं से कोई सुखत समाचार प्राप्त होगा जिससे घर परिवार में खुशियों का आगमन होगा और जो भी सुचना आपको मिले उससे नजर अंदाज ना करे आपके लिए वह फाइदेमंद साबित होगी उपाई के रूप में काले तिल गाय को खिलाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका नीला होगा अब हम बात करते हैं कुम्ब राशी की आज हास पर यहास तथा मनोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय वर्तीत होने से स्वयम को हलका फुलका और उर्जावान महसूस करेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपका विशेस योगदान रहेगा बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रूची जाहिर करना उनके आत्मिश्पास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तु के न मिलने से कुछ चिंता हो सकती है और उपाई के रूप में देवी जी के मंदिर में लाल फूल चड़ाना आपके लिए शुपलताई साबित होगा आपका भगिशाली अंक एक होगा भगिशाली रंग आपका हारा होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपको अपनी छुपी हुई प्रतिभा वक्ष प्रमता को निखारने का अउसर प्राप्त होगा समाज में आपकी किसी विशेस उपलब्धी को लेकर के चर्चाएं रहेगी जैसे मन में उमंग वरी रहेगी किसी महत्पूर्ण यात्रा का योग बन रहा है और उपाई के रूप में माता लक्ष्मी जी को पीला फूल चड रंग हमने आपको बताए हैं हमारे इस ज्ञानवर्धक वीडियो को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करिएगा लाइक करिएगा कमेंड करिएगा और यदि अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी और इसी समय सब्सक्राइब अब श्यक्र लीजिए आपको आपके पूरे परिवार को साधर जैसी कृष्ण साधर धर्निवाद